दोस्तों नमस्कार, अगर आप Axis Bank में खाता खोलने की सोच रहे हैं, आप कंफ्यूजन में हैं कि आपको खाता खोलना चाहिए या नहीं, आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि आपको Axis Bank के साथ जाना चाहिए या नहीं, तो दोस्तों आप पाँच मिनट के लिए मेरे इस वीडियो को जरूर देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपको Axis Bank के सेविंग अकाउंट की पूरी जानकारी देने वाला हूं। अकाउंट खोलने के बाद आपको क्या-क्या बेनिफिट मिलेंगे, क्या-क्या आपको फ़ायदे होने वाले हैं और क्या बड़े नुकसान आपको उठाने पड़ सकते हैं, इस वीडियो में हम पूरी जानकारी डिटेल के साथ कवर करने वाले हैं। और लास्ट में मैं अपना ओपिनियन भी बताऊंगा कि आपको Axis Bank में खाता खोलना चाहिए या नहीं। वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, मैं यहाँ पर रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप ये वीडियो पूरा देखें। अगर आपको वीडियो पसंद आए लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करेंगे तो आपको हमारी लेटेस्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने को मिलेगा। आइए दोस्तों, इस वीडियो में हम Axis Bank के सेविंग अकाउंट का रिव्यू कर लेते हैं कि आपको खाता खोलना चाहिए या नहीं। तो यहाँ पर हम पूरी जानकारी डिटेल के साथ कवर कर लेते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं यहाँ पर एक और रिक्वेस्ट करता हूँ, इस वीडियो में जो जानकारी आपके साथ मैं शेयर करूंगा वो मैंने Axis Bank की ऑफिशियल वेबसाइट से ली है। अगर इन केस Axis Bank का भविष्य में कभी अपने सेविंग अकाउंट की फीचर और चार्जेस में बदलाव करता है तो उसके लिए हमारा ये चैनल रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा, हमारी कोई भी जिम्मेवारी नहीं होगी। फ्रेश जानकारी के लिए आप Axis Bank की वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं और वहां पर जानकारी ले सकते हैं। मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दिया है, अगर आपके पास समय है तो आप जानकारी जरूर ले लेना। तो आइए दोस्तों, इस वीडियो में हम बैंक के बारे में अच्छे से जानकारी ले लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे Axis Bank कैसा बैंक है। दोस्तों Axis Bank भारत में प्राइवेट सेक्टर का एक बड़ा बेहतरीन बैंक है और लोगों को काफ़ी लंबे समय से ये सेवाएं प्रदान कर रहा है। लोगों को ये काफ़ी सारे ऑफर और स्कीमें पेश करता है जहां पर लोग अच्छे खासे पैसे लगाते हैं और पैसे निवेश करने के बाद बड़े अच्छे यहां पर उन्हें रिटर्न देखने को मिलते हैं और लोग यहां पर काफ़ी सेटिस्फाई हैं इस बैंक से। पर यहाँ पर अकाउंट में आपको काफ़ी सारे फ़ायदे और नुकसान भी होते हैं, इस वीडियो में हम डिटेल में कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम सेविंग अकाउंट के फ़ायदों के बारे में जान लेते हैं कि अगर आप अकाउंट खोलते हैं तो आपको क्या-क्या फ़ायदे होने वाले हैं। सबसे पहले फ़ायदे की बात करेंगे। जब आप अपना अकाउंट ओपन करेंगे तो अकाउंट ओपन करने के लिए आपको ब्रांच जाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। आप घर बैठे अपने कंफर्ट में वीडियो केवाईसी की मदद से घर बैठे अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं और केवाईसी के लिए आपको ब्रांच जाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। आपका केवाईसी भी घर बैठे ही हो जाता है। तो सबसे बड़ा फ़ायदा यही है कि आपको अकाउंट घर बैठे ही आपका ओपन हो जाता है। अब बात करते हैं दूसरे बेनिफिट की कि यहाँ पर आपको अकाउंट खोलने के बाद क्या मिलता है। देखिए, यहाँ पर बैंक के द्वारा welcome kit भेजा जाता है, जिसके ऊपर आपको यहाँ पर डेबिट कार्ड भी दिया जाता है और यहाँ पर आपको चेकबुक भी प्रोवाइड की जाती है। डेबिट कार्ड के आने के बाद आप बड़ी आसानी से इंटरनेट बैंकिंग और mobile banking को चालू कर सकते हैं और ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करने का मजा ले सकते हैं। यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा आरटीजीएस और आईएमपीएस की सुविधा यहाँ पर 24/7।
है, आप यहाँ पर इस बैंक से ये ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर सबसे अच्छी बात यह है सेविंग अकाउंट की कि आपको यहाँ पर डेबिट कार्ड की सुविधा भी मिलती है और आपको यहाँ पर काफ़ी सारे बचत से संबंधित ऑफर भी बड़ी आसानी से बैंक प्रोवाइड करता है। अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हैं, तो आपको बैंक यहाँ पर म्यूचुअल फंड के बड़े अच्छे अच्छे यहाँ पर ऑफर पेश करता है और बड़े अच्छे प्लान इनके म्यूचुअल फंड के अवेलेबल हैं। अगर आप के पास समय है तो आप बैंक की वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं या फिर आप जिस बैंक में अपना खाता खोलेंगे उस बैंक के कर्मचारी से अच्छे से समझ सकते हैं। इन्वेस्टमेंट के प्लान यहाँ पर Axis Bank के काफ़ी बढ़िया हैं। अगर आपके पास पैसा है तो आप इन्वेस्टमेंट जरूर करिएगा, क्योंकि अगर आप पैसा यहाँ पर निवेश करेंगे तभी आप फ्यूचर के लिए सेव कर पाएंगे। तो आपको आज ही यहाँ पर कुछ ना कुछ निवेश जरूर करना चाहिए। अब यहाँ पर अगले बेनिफिट की बात करते हैं। अगर आप अपना सेविंग अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको ईमेल के ऊपर स्टेटमेंट की सुविधा बैंक दे देता है। आपको यहाँ पर ईमेल के ऊपर बैंक स्टेटमेंट प्रोवाइड किया जाता है और आपके यहाँ पर घर के एड्रेस पे भी फिजिकल स्टेटमेंट भेजने की सुविधा अवेलेबल है, आप उसका भी लाभ ले सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर बैंक सेविंग अकाउंट में आपको एसएमएस फीचर देता है। एसएमएस और ईमेल अलर्ट आपको दोनों तरीके के यहाँ पर बैंक प्रोवाइड कर देता है, जिसके माध्यम से आप अपने अकाउंट को ट्रैक कर सकते हैं कि आपके अकाउंट में क्या-क्या यहाँ पर हो रहा है और कौन-कौन सी ट्रांजैक्शन जा रही हैं और कौन सी ट्रांजैक्शन आ रही हैं। तो बैंकिंग जो है अलर्ट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है सेविंग अकाउंट का, तो यहाँ पर बैंक जो है आपको ऑफर देता है। अब बात करते हैं लोन सेक्शन की। अगर आप सेविंग अकाउंट ओपन करते हैं तो अगर आपको पर्सनल लोन चाहिए या फिर आपको व्हीकल लोन चाहिए या फिर आपको होम लोन चाहिए या फिर आप कोई और तरीके का लोन लेना चाहते हैं अगेंस्ट प्रॉपर्टी, तो यहाँ पर बैंक जो है आपको काफ़ी सारे ऑफर दे देता है। अगर आपने अभी तक अपना सेविंग अकाउंट नहीं खोला है तो आपको ऑफर का लाभ लेने के लिए सेविंग अकाउंट जरूर ओपन करना चाहिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप वहां पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप Axis Bank में सेविंग अकाउंट ओपन करते हैं तो सबसे बड़ा फायदा आपको क्या होता है, अब उसके बारे में बात करते हैं। क्रेडिट कार्ड का बेनिफिट, जैसा कि आप सभी को पता है, Flipkart Axis Bank credit card, Freecharge credit card और यहाँ पर Google Pay Axis credit card, ये तीन क्रेडिट कार्ड काफ़ी ज़्यादा फेमस है ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करने के मामले में। अगर आप सेविंग अकाउंट खोलते हैं तो इन तीनों में से कोई ना कोई क्रेडिट कार्ड का ऑफर यहाँ पर आपको जल्द ही देखने को मिल जाता है। अगर आप अपने अकाउंट में पैसा अच्छा खासा मेंटेन कर लेते हैं तो यहाँ पर बैंक आपको ये सुविधा बहुत जल्दी प्रोवाइड कर देता है। तो आपको इस सुविधा का लाभ जरूर लेना चाहिए, खाता जरूर खोलना चाहिए, तो आपको यहाँ पर बेनिफिट बहुत ही ज़्यादा मिलने वाले हैं। इसके अलावा आपको बैंक जो है इंटरेस्ट रेट प्रोवाइड करता है। अगर आप सेविंग अकाउंट में पैसा रखते हैं, इंटरेस्ट रेट का चार्ट जो है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दिया है, अगर आपके पास समय है तो आप वहां पर जाके चेकआउट कर सकते हैं। बैंक के साथ आप यहां पर अकाउंट में एफडी भी करवा सकते हैं, आरडी की सुविधा भी बैंक दे देता है। तो यहां पर काफ़ी सारे बेनिफिट आपको मिल जाते हैं। अगर आप व्हीकल लोन लेना चाहते हैं तो आपको व्हीकल लोन भी मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर बेनिफिट के बारे में मैंने आपको अच्छे से बता दिया है। अब इस वीडियो में हम जानते हैं कि इसके नुकसान क्या हैं और पहले हम बात करेंगे fees एंड चार्जेस के बारे में, फिर मैं आपको नुकसान बताऊंगा और लास्ट में अपना ओपिनियन बताऊंगा। तो सबसे पहले हम चार्जेस के बारे में अच्छे से जान लेते हैं। अगर बात करें सबसे पहले डेबिट कार्ड की, तो यहाँ पर आपको बैंक जो डेबिट कार्ड इशू करके देता है उसके ऊपर आपको 500 प्लस जीएसटी यहाँ पर चार्ज करता है। Axis Bank का आपको यहाँ पर डेबिट कार्ड 500 से नीचे नहीं देखने को मिलेगा। यहाँ पर जो है बैंक आपको 500 प्लस जीएसटी चार्ज लगाता है डेबिट कार्ड के केस में। और यहाँ पर जो आपको चेकबुक प्रोवाइड की जाती है वो फर्स्ट चेकबुक यहाँ पर फ्री होती है। उसके बाद यहाँ पर आपको चार्जेस वाली चेकबुक एप्लीकेबल हो जाती है, तो यहाँ पर आपको चार्जेस भी देने होते हैं। इसके अलावा यहाँ पर पंद्रह रुपये जो है एसएमएस चार्ज के ऊपर आपको लगाए जाएंगे। अगर यहाँ पर क्वार्टरली बात करें तो पंद्रह रुपये जो है चार्ज रखा गया है एसएमएस अलर्ट का, वो भी आपके यहाँ पर अकाउंट में कटता रहेगा। दोस्तों यहाँ पर जो आपको एटीएम कार्ड प्रोवाइड किया जाता है बैंक के द्वारा, उसके ऊपर आपको five transaction free of cost में मिलती हैं। उसके बाद अगर आप एक्सीड करते हैं तो आपको यहाँ पर चार्जेस देने होते हैं। इसके अलावा कैश हैंडलिंग चार्जेस और यहाँ पर आपको आउटस्टेशन के चार्जेस भी लगाए जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर बैंक जो है आपको काफ़ी तरह के चार्जेस लगा देता है। मैंने लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दिया है चार्जेस का। अगर आपको और भी चार्जेस ज़्यादा जानकारी लेनी है तो आपको वहाँ पर जानकारी मिल जाएगी। अब दोस्तों बात कर लेते हैं आपको होने वाले नुकसान के बारे में। अकाउंट खोलने के बाद आपको क्या-क्या नुकसान होंगे अब उसके बारे में हम यहाँ पर डिटेल में कवर करते हैं। देखिए सबसे पहला आपको नुकसान ये होगा कंसोलिडेशन चार्जेस का। Axis Bank यहाँ पर भर भर के कंसोलिडेशन चार्जेस के नाम पर आपके ऊपर काफ़ी सारे चार्जेस लगाता ही जाएगा। चाहे आप अकाउंट को मेंटेन कर रहे हैं चाहे नहीं कर रहे हैं, तब भी यहाँ पर आपको कंसोलिडेशन चार्जेस मंथली लगाए जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर मिनिमम एवरेज बैलेंस की बात करें, अगर आपका बैलेंस शॉर्टफॉल होता है तब भी यहाँ पर आपको चार्जेस की भरमार लगाई जाती है। तो यहाँ पर अगर आप अकाउंट को मेंटेन नहीं कर पा रहे हैं तब भी आपको चार्जेस देने होते हैं और कंसोलिडेशन चार्जेस आपको हमेशा ही बैंक लगाता रहता है, बैंक आपको लगाता ही रहेगा। और यहाँ पर मैंने मेरा अपना पर्सनल ओपिनियन है, यहाँ पर मैंने पर्सनल मेरा जो सेविंग अकाउंट है Axis Bank में है, तो मुझे जो है काफ़ी लंबे समय से कंसोलिडेशन चार्जेस का सामना करना पड़ रहा है। अभी जो है यहाँ पर कैश से संबंधित भी चार्जेस यहाँ पर एप्लीकेबल किए गए हैं। मैंने इससे संबंधित पहले एक वीडियो बनाया था, जो चार्जेस जो हैं एप्लीकेबल हो चुके हैं और यहाँ पर आपको और भी ज़्यादा चार्जेस देने होते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर फ़ायदे नुकसान के बारे में मैंने आपको अच्छे से कवर कर दिया। अब बात आती है मेरे ओपिनियन की कि आपको यहाँ पर Axis Bank में खाता खोलना चाहिए या नहीं। तो यहाँ पर मेरा ओपिनियन यही है कि आपको खाता ज़रूर खोलना चाहिए। देखिए अब मैं बताता हूँ क्यों। आपको पता ही है Flipkart Axis bank credit card अगर आपको फ्लिपकार्ट की वेबसाइट से नहीं मिल रहा है तो आप अकाउंट खोल के इंस्टेंट ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर अगर आप अकाउंट में अच्छा खासा पैसा मेंटेन करेंगे तो आपको ये कार्ड का ऑफर बहुत जल्दी बैंक दे देता है। कंसोलिडेशन चार्जेस इतने ज़्यादा नहीं होते हैं। यहाँ पर सौ दो सौ अगर आपको बैंक चार्ज लगाता भी है तो वो आपके सारे क्रेडिट कार्ड के कैशबैक में कवर हो जाएंगे। अगर आपको क्रेडिट कार्ड लेना है, लाइफ का पहला क्रेडिट कार्ड लेना चाहते हैं तो आप ये कार्ड के लिए इस बैंक में खाता जरूर खोल सकते हैं। ये बैंक आपको कभी भी निराश नहीं करेगा क्रेडिट कार्ड के मामले में, क्योंकि सबसे ज़्यादा फेमस क्रेडिट कार्ड आपको Axis Bank के देखने को मिल जाएंगे। अगर आपको क्रेडिट कार्ड लेना है तो आप अकाउंट खोलने के लिए जा सकते हैं। मेरा ये पर्सनल ओपिनियन है कि आपको ये खाता जरूर खोलना चाहिए। अगर दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आपका ये मन हो रहा है कि आपको खाता खोलना चाहिए तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आप वहां पे जाकर चेकआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि अब आपका यहाँ पर डाउट क्लियर हो गया होगा।
अब आप यहाँ पर अच्छे से डिसाइड कर पाए होंगे कि Axis Bank में आपको खाता खोलना चाहिए या नहीं। तो मेरा यहाँ पर ओपिनियन है कि आपको Axis Bank में आज के समय में खाता जरूर खोलना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आपको क्रेडिट कार्ड से संबंधित काफ़ी सारे ऑफर जो है बैंक प्रोवाइड करता है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों ये जानकारी आपके लिए वैल्यूएबल रही होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके हमारी इस फैमिली को जरूर ज्वाइन करना, क्योंकि यहाँ पर आपको बैंकिंग से रिलेटेड वीडियो ही देखने को मिलती है। मिलते हैं दोस्तों किसी नई वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।